papmochani ekadashi का व्रत रखने से मनुष्य को सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिलती है। चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को पापमोचनी एकादशी कहा जाता है। पापमोचनी एकादशी पर करें यह एक खास दीपक का उपाय, मिलेगी सारे पापों से मुक्ति। पितरों की कृपया भी मिलेगी, आर्थिक उन्नति मिलेगी। बस एकादशी के दिन सूर्य अस्त के बाद इन सात जगह पर जला दे एक दीपक। पहला दीपक एकादशी की रात अपने पूजा स्थल पर या देवालय को एक दीपक गाय के शुद्ध घी का जरूर जलाएं। हो सके तो उसमें दो कपूर, दो लौंग डालकर आरती करें। दूसरा दीपक आपको घर के मुख्य द्वार पर दोनों ओर जलाना है। इससे आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करेगी। तीसरा दीपक आपको सूर्यास्त के बाद तुलसी के नीचे जलाना है। यदि आपके घर में तुलसी का पौधा नहीं है तो केले का वृक्ष, शमी का वृक्ष, बेल का वृक्ष हो, कोई भी सात्विक वृक्ष हो, उस पर जला सकते हैं। और यदि घर में कोई भी पौधा नहीं है तो मंदिर में पीपल के पेड़ के नीचे भी आप दिया जला सकते हैं। बस ध्यान रखें, पीपल के पेड़ के नीचे दिया जलाने के बाद आप पीछे मुड़कर ना देखें। चौथा दीपक आपको घर के पीने के पानी के पास घी का दीपक जलाना है। इससे आपके घर में धन की वृद्धि होगी, पितृदोष से भी आपको मुक्ति मिलेगी। पांचवा दीपक आप घर के आसपास किसी चौराहे पर लगा सकते हैं, सुनसान जगह पर लगा सकते हैं, छत पर लगा सकते हैं या बालकनी में अंधकार वाली जगह पर लगा सकते हैं। इससे भी ग्रह नक्षत्र दूर होते हैं। छठा दीपक घर में कचरा रखने वाले स्थान पर या बाथरूम के कोने पर लगाएं। सातवां और लास्ट दीपक गौशाला में जलाएं।